एरवाई एरवाई। चलो चलो कहानी सुनने चले। सब तैयार? एक दो तीन।
चलिए एक सैर पे चले ज़खुमा के साथ, एक नीडर गार्ड जो मिज़ोरम के जंगलों में रहता है। जैसे जैसे ज़खुमा हमें अपने जंगल से परिचित करवाता है, हमें अलग-अलग जानवरों के बारे में नई जानकारी मिलती है और हम ये भी समझ पाते हैं कि जंगल की रखवाली कैसे की जाती है। चलिए सुनते हैं कहानी Ek Sair Jungle Ki। Original story Walking in the Wild by Sejal Mehta. Hindi में अनुवाद किया है Swagata Sen Pillai और चित्र बनाए हैं Barkha Lohia. ये Pratham Books प्रकाशन की पेशकश है। कहानी सुना रही है Asawari Doshi. और ऐसी बहुत सारी कहानियां सुनने के लिए हमारी वेबसाइट पर ज़रूर आइएगा www.booksthatspeak.com। चलिए करते हैं सैर एक जंगल की। मिज़ोरम में सूरज अभी जाग ही रहा है। डाम्पा टाइगर रिजर्व को अपनी किरणों से हल्का सा धकेलकर जगाते हुए। बांस के लंबे डंडे एक दूसरे से सटकर खड़े हुए हैं। मिट्टी की पतली सी गलियों के ऊपर अपनी लंबी परछाई डाले हुए। बगल में सेलिंग नदी कलकलाती हुई बह रही है। पेड़ों की छतरियां ऊपर उठती हुई मानो आकाश को छूना चाह रही हो। नहीं, निस्तब्ध बिना किसी आवाज के नहीं, शायद निश्चल, स्थिर, अवश्य ही शांतिपूर्ण, मगर निशब्द नहीं। जंगल में चुप्पी नहीं होती। झिंगुर बोलते हैं, बड़े बड़े भूरे कटफोड़वे पेड़ों के ऊपर से कुड़कुड़ाते हैं। बिना पूंछ वाले, लंबी बाहों वाले हुलॉक लंगूर इकट्ठे चिल्लाते हैं। महान भारतीय धनेश की पुकार पूरे जंगल में गूंजती है। यहाँ सुबह होती है मानो कोई वाद्यवृंद सुर में बजा रहा हो और जहां जंगल के सभी निवासी आवाज दे रहे हो, सुप्रभात, हम भी जाग गए। इस चंचल मधुर धुन में जंगल का एक रखवाला काम पर है। ज़खुमा डॉन नदी किनारे लगे हुए एक पेड़ पर रखे कैमरा ट्रैप की जांच कर रहे हैं। वो मिज़ोरम वन विभाग के शिकार विरोधी कैंप के गार्ड है। वो हर रोज जंगल में टहलकर निश्चित करते हैं कि किसी भी चीज या व्यक्ति से जंगल को किसी तरह की हानि ना हो पाए।
ये जो कैमरा ट्रैप है, इनसे रात को सोते हुए भी उन्हें जंगल की निगरानी करने में मदद मिलती है। ज़खुमा कैमरा में कैद पिछली रात की तस्वीरें देखते हैं। यहाँ एक हॉग बिज्जू की तस्वीर छप गई थी अचानक, और वहाँ एक काकड़ की बड़ी सी नाक का चित्र। ज़खुमा मुस्कुराते हैं। इन्हीं पलों से तो उन्हें सबसे अधिक लगाव है। ज़खुमा को जंगल और उसमें बसी हर चीज से प्यार है। लगता है बीते कल की रात काफी शांतिपूर्ण रही। ज़खुमा को जानवरों के स्वभाव के बारे में जानने और उन्हें समझने के लिए तस्वीरें खींचना बहुत अच्छा लगता है। सो जब वो जंगल का मुआयना करने को निकलते हैं, अपने निजी कैमरे में तस्वीरें और वीडियो लेते रहते हैं। बाद में वो इन तस्वीरों और कहानियों को मिज़ोरम के स्थानीय लोगों और बहुत दूर दूर रहने वालों के साथ भी साझा करते हैं। आखिर उत्तर पूर्व भारत के जंगलों के बारे में तो बहुत ही कम जानकारी उपलब्ध है। ज़खुमा कई अनूठे जानवरों की तस्वीरें खींचने में सफल रहे हैं, जैसे सलेटी मोर तीतर यानी कि ग्रे पीकॉक फेजेंट, और यहाँ तक कि एक बहुत ही विरला तेंदुआ जिसे अंग्रेजी में क्लाउडेड लेपर्ड कहते हैं। उन्हें अब मालूम है कि ये तेंदुआ बहुत ही कुशल आरोही है और इसके सामने के दांत बड़े लंबे होते हैं। आरोही माने के क्लाइंबर। अरे एक मिनट, ये क्या था? ज़खुमा वीडियो की ओर अपलक देखते हैं, तीन आदमी चुपके से अंधेरे में गुम हो गए। वो वीडियो को दोबारा चलाते हैं। ज़खुमा कैमरा ट्रैप को वापस रखते हैं और सुराग खोजने लगते हैं जो शायद उन लोगों ने छोड़े हो। शायद वे लोग रिजर्व के बाहर एक प्रतिरोधक इलाके के गांव से आए हो। ज़खुमा सोचने लगते हैं। मिजो, रियांग और चकमा डाम्पा के आसपास रहते हैं। कभी-कभार वे लकड़ी इकट्ठा करने, मछली पकड़ने या शिकार करने रिजर्व के अंदर आते हैं, हालांकि इसकी मनाही है। मिजो, रियांग और चकमा उत्तर पूर्व भारत की स्थानीय जनजातियां हैं। इन्हें पर्वतीय जनजाति भी कहा जाता है। ज़खुमा और उनके सहकर्मियों को कुछ समय से जंगल में फिर एक खतरे की आशंका है। लोगों ने बहुत सारे ताड़ के पेड़ लगाना शुरू किया है क्योंकि फलों से निकला हुआ ताड़ का तेल बहुत जल्दी बिकता है। लेकिन इन बागों के लिए जगह बनाने में पूरा जंगल कमज़ोर हो सकता है। वन विभाग ने जंगल और जंगली जानवर बचाने के महत्व के बारे में लोगों में जागरूकता फैलाने का काम निरंतर किया है।
साथ ही गलत काम के लिए अपराधियों को दिए जाने वाले दंड के बारे में भी बताया जाता है। मगर ज़खुमा जानते हैं कि बदलाव में वक्त लगेगा। ज़खुमा फुर्ती से नदी के किनारे पर चलते हैं। अचानक उन्हें कुछ ऐसा नजर आता है जिससे वो रुक जाते हैं। शिकारियों ने एक जाल बिछाया है। उन्होंने एक फंदा लगा रखा है। उसमें एक काकड़ फंसा हुआ है। ज़खुमा का दिल उस काकड़ के लिए करा उठता है। कितने ही बार उन्होंने ऐसा दृश्य क्यों न देखा हो, फिर भी हर बार उन्हें किसी पशु को कष्ट में देखकर बहुत दर्द होता है। सावधानी से वो डरे हुए काकड़ हिरन के पास जाते हैं। भाग्य से खुद को छुड़ाने की कोशिश से थके हुए होने के बावजूद वो जिंदा है। ज़खुमा तुरंत काम पर लग जाते हैं। अपने विभाग को रेडियो के माध्यम से सूचित करने के बाद वो उनके आने तक काकड़ को शांत रखने का प्रयास करते हैं। कुछ देर में सहायता पहुंचती है और आए हुए गार्ड फंदा काटने में मदद करते हैं। इस बात का ध्यान रखा जाता है कि उस जानवर को कोई चोट ना लगे। फंदे से छूटते ही काकड़ छलांग मारकर जंगल में भाग जाता है। सभी निश्चिंत हो जाते हैं कि हिरन ठीक था, मगर अब भी काम पूरा नहीं हुआ था। शिकारी जाल परखने के लिए लौटेंगे। इस वजह से दल के कुछ कर्मी छुपकर उनका इंतजार करते हैं। सांझ ढलते ढलते अंधेरा छाने लगता है और उधर हवा धीमी दबी सी आवाजें दल के लोगों तक पहुंचाती है। ज़खुमा कैमरा ट्रैप वाले वीडियो में दिखने वाले तीनों आदमियों को पहचान लेते हैं। शिकारी चोरी चोरी आगे बढ़ते हैं। उनके हाथों में बड़े बड़े कपड़े के थैले हैं, इस उम्मीद में कि वे शिकार उनमें भर के वापस लौट जाएंगे। इससे पहले कि वे भाग पाते, ज़खुमा और उनका दल उन्हें घेर लेते हैं। शिकारी पकड़े जाते हैं और उन्हें कैंप में लाया जाता है। खेल बहुत जल्द खत्म हो गया। कैंप में अधिकारी उनसे पूछताछ करेंगे। डांपा पर अंधेरा छाने लगता है। ज़खुमा खड़े पहाड़ी इलाकों से गुजरते हैं। पेड़ और बांस के घने झुरमुटों के बीच से चलते हुए वो लौटते हैं। वो रुक कर बांस की चरचराहट सुनते हैं, मानो बांस उनसे बात कर रहे हो। प्रकृति के यही रहस्य, यही अद्भुत सुंदर अनुभूतियां हैं जो ज़खुमा को हर दिन जंगल की रक्षा करने को प्रेरित करते हैं। आसान नहीं है कुछ भी। उधर सीमा पर जंग छिड़ी हुई है, शिकारी उग्र होते जा रहे हैं और उनकी छोटी सी आमदनी में गुजारा करना अपने आप में एक चुनौती है। मगर उनके लिए ये सब दिन प्रतिदिन के काम का हिस्सा है। आखिर ज़खुमा जंगल के है और जंगल उनका।
बच्चों, यहाँ कहानी तो खत्म हुई, हम आपको रियल ज़खुमा से मिलाते हैं। ज़खुमा एक वनरक्षक और वन्यजीव फोटोग्राफर की हैसियत से मिज़ोरम वन विभाग के डाम्पा टाइगर रिजर्व में काम करते हैं। ये भारत के सबसे दूरस्थ और दुर्गम इलाकों में बसे टाइगर रिजर्व में से एक है। ज़खुमा ने फोटोग्राफी स्वयं सीखी है। उन्होंने डाम्पा की जैव विविधता की तस्वीरों का एक मूल्यवान संग्रह बनाया है, जिसमें पेड़ पौधे, जीव जंतु, कीड़े मकोड़े, उभयचर, सांप, पक्षी, काई और यहाँ तक कि कवक तक सभी कुछ मौजूद है।
आ, कहानी खत्म मुझे और एक सुननी है उसके बाद और एक। अच्छा अच्छा। आपको भी सुननी है ना और कहानियाँ? तो चलो मेरे साथ www.booksthatspeak.com पर। एरवाई एरवाई।